हेलो एवरीवन, मैं हूं adarsh gopawat. स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। आज का लेक्चर जो होने वाला है, जो हमारी सीरीज चलती आ रही है Muslim law की सीरीज, उसी सीरीज का एक अगला पार्ट। अब इससे पहले मैं दो वीडियो और बना चुका हूं जिसमें मैंने समझाया था कि भाई मुस्लिम विवाह या निकाह क्या होता है और कितने प्रकार का होता है, कैसे होता है, ये सारी चीज़ें मैं पुरानी दोनों वीडियो में समझा चुका हूँ। अब उन वीडियो में भी एक वर्ड आ रहा था महर, महर, और महर एक इंपॉर्टेंट टॉपिक भी है Muslim law के हिसाब से। तो हम आज महर को ही समझने वाले हैं कि भाई Muslim law में महर क्या होता है, कितने इसके प्रकार हैं और कैसे दिया जाता है, इसका निर्धारण कैसे होता है, इन सारी चीज़ों का आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। अब स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। बात करें महर की, तो किताबों को एक बार साइड में हटा के मैं आम भाषा में आपको समझाऊं कि महर क्या होता है। तो महर से मतलब है कि मुस्लिम समुदाय में जब विवाह के बाद पत्नी को विवाह के एवज में, यानी कि विवाह किया, उस विवाह के लिए पत्नी को कुछ धनराशि दी जाती है, उसी को महर कहते हैं। अब ऐसा क्यों होता है, हम पहले पढ़ चुके हैं, मैं पहले भी बता चुका हूं और बुक्स में भी हर जगह लिखा हुआ होता है, आपने पढ़ा होगा कि भाई मुस्लिम समुदाय में क्या होता है कि विवाह को जो एक संस्कार नहीं माना जाता है। जैसे हिंदू विधि में हम विवाह को एक संस्कार के रूप में देखते हैं, मुस्लिम विधि में विवाह को संस्कार नहीं मान करके विवाह को एक संविदा माना जाता है। तो संविदा के लिए क्या आवश्यक होता है? संविदा के लिए हम पढ़ चुके हैं कॉन्ट्रैक्ट में कि भाई एक वैध संविदा के लिए आवश्यक है कि प्रस्ताव स्वीकृति हो और उसके बाद प्रतिफल का होना भी आवश्यक है। तो इसी तरह से विवाह को मान लीजिए एक संविदा माना गया है, जैसे विवाह को Muslim law में एक संविदा माना गया है, तो विवाह होने के बाद विवाह की संविदा में क्या हो रहा है, पत्नी पति के पास जा रही है, लेकिन उसके एवज में पत्नी को क्या मिल रहा है, तो उसके एवज में पत्नी को महर मिलता है, तो जाकर के एक संविदा कंप्लीट होती है। तो इसी प्रकार से एक संविदा के रूप में अब ये कहाँ कहा गया है, कैसे कहा गया है, ये मैं सभी आपको अभी समझा देता हूँ। भाई महर को एक बार समझ लेते हैं कि महर, महर पत्नी को विवाह के एवज में दिया जाने वाला एक प्रतिकर है या एक प्रतिफल है। मैंने आपको बताया था कि भाई इसमें एक कॉन्ट्रैक्ट के रूप में चलता है Muslim law में, तो भाई कॉन्ट्रैक्ट है तो कोई ना कोई प्रतिफल देना ही होगा, तब जाकर के वो संविदा कंप्लीट होगी। तो इसीलिए महर दिया जाता है, पत्नी को दिया जाता है। ध्यान रहे, महर जो है पति द्वारा, पति पक्ष द्वारा दिया जाता है, यानी कि पत्नी को दिया जाता है। पत्नी को देने दी जाने वाली राशि जो होती है वो महर कहलाती है। अब मुल्ला की परिभाषा भी देख लेते हैं हम। जैसे मुल्ला की परिभाषा Muslim law में बहुत इंपॉर्टेंट होती है, मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ। मुल्ला की परिभाषा को यूं का यूं रट लेना है आपको। तो मुल्ला के अनुसार महर एक ऐसी धनराशि या संपत्ति है जिसको पत्नी विवाह के प्रतिफल के रूप में पति से प्राप्त करने के लिए हकदार होती है। यानी कि मुल्ला ने भी ये सेम बात कही है कि भाई विवाह के समय, मुस्लिम विवाह के समय पत्नी जो है प्रतिफल के रूप में, यानी कि अगर कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है तो कॉन्ट्रैक्ट के लिए प्रतिफल आवश्यक है, तो प्रतिफल के रूप में पति से पत्नी जो धनराशि, या वो धनराशि भी हो सकती है या कोई संपत्ति भी हो सकती है, कोई प्रॉपर्टी भी हो सकती है, तो धनराशि या प्रॉपर्टी या संपत्ति कुछ भी जो पत्नी प्राप्त करती है विवाह के लिए, विवाह के एवज में, उसे महर कहा जाता है।
यानी कि ये चीज़ तो हमने समझ ली कि महर क्या होता है। महर के बिना विवाह संभव नहीं है, मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ कि वैध विवाह के लिए महर आवश्यक है। और महर कौन सी होगी भाई? महर कुछ भी हो सकती है, संपत्ति भी हो सकती है और धनराशि भी हो सकती है। महर किसे मिलेगी? द्वारा दी जाएगी, पति पक्ष द्वारा दी जाएगी। यानी कि महर को हमने समझ लिया कि भाई महर एक धनराशि है जो पति द्वारा पत्नी को विवाह करने की एवज में, यानी कि जो पत्नी विवाह करती है उसके लिए पति द्वारा पत्नी को दिया जाता है, वो धनराशि महर कहलाती है। अब वो धनराशि भी हो सकती है और संपत्ति भी हो सकती है। अब बात करें महर के प्रकारों के बारे में। अब महर के चार प्रकार हैं। आपको सिर्फ ये चारों नाम याद रखने, इनके अंदर का मैटर मैं आपको अभी यहीं इसी वीडियो में याद करा दूंगा। इन चारों नामों को आपको याद रखना है, कैसे करना है मैं सब बताता हूं। महर के प्रकार, महर के चार प्रकार है। पहला है मुअज्जल, मुअज्जल, ध्यान रखें मुअज्जल या अ है, मुअज्जल यानी कि तात्कालिक महर। दूसरा है मुवज्जल, मुवज्जल, मुवज्जल यानी कि अस्थगित महर। तीसरा है महर मुसलमा या इसे निश्चित महर भी कहते हैं। चौथा है महर मिस्ल, इसे उचित महर भी कहते हैं। मुअज्जल, मुवज्जल, इन दोनों में कंफ्यूज नहीं होना है। मुअज्जल यानी कि तात्कालिक महर, मुवज्जल यानी कि अस्थगित महर। दूसरा है, तीसरा है महर मुसलमा, इसे निश्चित महर भी कहते हैं। और चौथा है महर मिस्ल, इसे उचित महर भी कहते हैं। अब इन चारों नामों को आपको याद ही करना पड़ेगा, इनका कोई इलाज नहीं है। इनको ध्यान रख के याद करना है कि भाई अ वाला जो है मुअज्जल, इसे तात्कालिक महर कहते हैं, और जो मुवज्जल है, मुवज्जल, इसे अस्थगित महर कहते हैं। ये दोनों बहुत अलग अलग हैं। क्वेश्चन कई बार सिर्फ यही वर्ड आता है कि मुअज्जल या मुवज्जल, इसमें स्टूडेंट कंफ्यूज होकर के इसका इसमें और इसका इसमें लिख देते हैं, तो वहां सारी गड़बड़ हो जाती है। आपको ये ध्यान रखना है कि मुअज्जल जो अ वाला है वो तात्कालिक है और मुवज्जल जो व वाला है वो आस्थगित है। यानी कि जो इसमें फर्स्ट अस्थगित में अ आ रहा है, इसमें यहाँ व आ रहा है, ये दोनों सेम नहीं मिलेंगे। और इसमें ये अ आ रहा है वहां त वाला है, यानी कि मुअज्जल को तात्कालिक महर कहते हैं और मुवज्जल को आस्थगित महर कहते हैं। फिर दूसरे दो नाम तो ये महर मुसलमा और महर मिस्ल, इसे उचित महर भी कहते हैं और इसको निश्चित महर भी कहते हैं। अब ये क्या क्या होती है? अब ये जो दो पार्ट है शुरू वाले, जो मुअज्जल और मुवज्जल, इनमें क्या बताया गया कि इनमें बताया गया कि महर कब मिलेगी, महर की राशि जो है पत्नी को कब दी जाएगी, वो बताया गया है मुअज्जल और मुवज्जल में। इन दो प्रकारों में महर की राशि कब दी जाएगी इसके बारे में बताया गया। और इन ये जो दो प्रकार है नीचे वाले कि महर मुसलमा और महर मिस्ल, इसमें बताया गया कि राशि कितनी होगी और उसका निर्धारण कैसे किया जाएगा। भाई महर के लिए कोई राशि फिक्स की गई तो वो कितनी राशि होगी और वो उसका निर्धारण कैसे किया जाएगा, इन दोनों के बारे में इस, इस इन दोनों में बताया गया है। कौन से? महर मुसलमा और महर मिस्ल में बताया गया कि कितनी होगी और उसका निर्धारण कैसे होगा। और मुअज्जल और मुवज्जल में बताया गया है कि भाई राशि कब दी जाएगी पत्नी को।
तो अब इन चारों को एक एक करके पढ़ लेते हैं। बहुत ईजी है, सिर्फ आपको नाम याद रखने में थोड़ी सी डिफिकल्टी होगी, तो ये चारों नाम आपको अच्छे से रट लेने। पहला है मुअज्जल या तात्कालिक महर। मुअज्जल या तात्कालिक महर क्या होता है? मुअज्जल या तात्कालिक महर होता है कि विवाह पश्चात, विवाह के बाद पत्नी की मांग पर तत्काल देय होता है। मुअज्जल या तात्कालिक महर जो ऐसा होता है, इसमें विवाह होने के बाद, विवाह कंप्लीट हो गया उसके बाद से लेकर कर, ले जा करके आगे के किसी भी समय में पत्नी द्वारा कभी भी इस महर की मांग की जा सकती है। उसी समय जब पत्नी इस महर की मांग करती है, पति को उसी समय तत्काल वो महर का भुगतान करना होगा, महर की राशि का भुगतान करना होगा पत्नी को। इसे मुअज्जल महर कहते हैं या तात्कालिक महर भी कहते हैं। इसमें पत्नी ने जब मांग की उसी समय पति को महर की राशि उस पत्नी को देनी होगी। अगर पति देने से मना करता है, एक केस है रहीलन वर्सेस सना, ये एक केस है। इस केस में कोर्ट द्वारा ये कहा गया कि अगर पति द्वारा पत्नी को महर की राशि में देने से मना किया जाता है या उसमें आनाकानी की जाती है, उसे डिले किया जाता है, तो ऐसी स्थिति में पत्नी के पास यह हक होता है कि वो पति को सहवास से मना कर सकती है, यानी कि साथ रहने से, पति के साथ रहने से मना कर सकती है। ये हक पत्नी को होता है। अगर कब होता है? जब पति उसकी मांग पर, तत्काल मांग पर उसे महर की राशि नहीं देता है, तो पत्नी को हक होता है कि वो सहवास से मना कर सकती है। रहीलन वर्सेस सना, ये केस है, इस केस को भी आप याद कर लीजिए। रहीलन वर्सेस सना, इस केस में कहा गया है कि पत्नी सहवास से मना कर सकती है अगर पति जो है महर की राशि देने से मना करता है, तात्कालिक महर में, ध्यान रहे, मुअज्जल या तात्कालिक महर में पति महर की राशि देने से मना करता है, तो ऐसी स्थिति में पत्नी सहवास से मना कर सकती है। अब इस महर में क्या होता है कि भाई विवाह के बाद पत्नी का जब मन हो तब वो इस महर की मांग पति से कर सकती है। विवाह के बाद जब भी पत्नी का मन हो तब वो मांग कर सकती है। अब इसी से थोड़ा अलग मुअज्जल या आस्थगित महर, इस महर में क्या होता है कि इस वह महर में पत्नी जो है मांग नहीं कर सकती, पत्नी विवाह के बाद तुरंत मांग नहीं कर सकती। इसमें एक टाइम फिक्स है कि या तो मृत्यु हो जाती है या तलाक हो जाता है। मृत्यु या तलाक की स्थिति में जब विवाह का खंडन होता है या विवाह समाप्त होता है, ऐसी स्थिति में ही ये महर जो है दी जाएगी। यानी कि इसमें तो पत्नी कभी भी मांग सकती थी, कभी भी मांग कर सकती थी विवाह के पश्चात, लेकिन इसमें पत्नी मांग नहीं कर सकती। इसमें पत्नी के पास यह हक नहीं है कि वो इसके लिए मांग करे। अब ये जो है विवाह जो है विवाह के समय ही निर्धारित हो जाता है कि भाई मुअज्जल या तत्कालिक महर रोक दिया जाएगा या आस्थगित महर दिया जाएगा। ये विवाह के समय ही फिक्स हो जाता है कि भाई ये वाला महर दिया जाएगा, ये वाला महर दिया जाएगा या कौन सा महर दिया जाएगा। तो ऐसी स्थिति में मान लीजिए ये निर्धारित हुआ, तो आस्थगित महर में क्या होगा कि पत्नी शादी के बाद मांग नहीं सकती, या तो पति की मृत्यु हो जाएगी या कुछ भी हो जाएगा, किसी की मृत्यु हो जाएगी, या तत्काल तलाक द्वारा तलाक द्वारा विवाह का विखंडन हो जाएगा तो ऐसी स्थिति में ही उसके बाद ही जो है महर की राशि पत्नी को दी जाएगी। अब मृत्यु या तलाक द्वारा विवाह का विखंडन होने पर ही यह देय होती है, परंतु इसमें एक छोटा सा ट्विस्ट हो रहा है। इसमें तो पत्नी कभी भी मांग सकती थी, इसमें पति, पत्नी नहीं मांग सकती, लेकिन पति के पास यह हक होता है कि पति चाहे तो मुअज्जल या अस्थगित महर को कन्वर्ट करके तत्कालिक महर में बदल सकता है, और जब पत्नी, जब पति की इच्छा हो तब वो उस महर की राशि जो भी निर्धारित की गई थी वो पत्नी को उसी समय दे सकता है। यानी कि पति के पास यह हक होता है कि वो महर की राशि को कभी भी दे सकता है। इस आस्थगित महर को तत्कालिक महर में बदल करके वो इस महर की राशि को कभी भी दे सकता है, परंतु पत्नी इस महर के लिए मांग नहीं कर सकती। पूर्व में विवाह विखंडन से पूर्व पत्नी द्वारा मांग नहीं की जा सकती, केवल पति की अगर इच्छा है तो पति इस महर को कभी भी संदाय कर सकता है, यानी कि महर की राशि को कभी भी दे सकता है। और इसमें पति के पास हक होता है। इसके साथ ही विवाह के समय मान लीजिए ऐसा कहा गया कि एक हजार रुपए मान लेते हैं कि एक हजार रुपए महर की राशि निर्धारित की गई विवाह के समय। अब उसमें यह कहा गया कि इसमें से पांच सौ रुपए जो है तात्कालिक महर होंगे और बाकी बचे पांच सौ रुपए आस्थगित महर होंगे। यानी कि पांच सौ रुपए तो पत्नी कभी भी मांग सकती है महर के रूप में, और पांच सौ रुपए जो होंगे वो मृत्यु के या विवाह विखंडन अगर होता है मान लीजिए तो ऐसी स्थिति में ही उस समय मिलेंगे। यानी कि पांच सौ रुपए तो पत्नी कभी भी मांग सकती है क्योंकि ये तात्कालिक महर में रखा गया, और पांच सौ रुपए आस्थगित महर में रखा गया कि इस समय क्या होगा कि जब पति या पत्नी की मृत्यु हो जाएगी या विवाह खंडन हो जाएगा तो ऐसी स्थिति में यह महर की राशि दी जाएगी। तो ऐसा भी किया जा सकता है कि आधी आधी राशि बांट दी जाए कि आधी राशि इसमें है और आधी राशि इसमें। लेकिन मान लीजिए कि हजार रुपए महर की राशि निर्धारित की गई, परंतु क्या कर दिया गया कि इसमें हजार रुपए में ये डिफाइन नहीं किया गया, ये नहीं बताया गया कि पांच सौ रुपये मुअज्जल है और पांच सौ रुपये मुअज्जल है, यानी कि पाँच सौ पाँच सौ है, या मान लीजिए इसमें चार सौ है और इसमें छह सौ है, या इसमें कम इसमें ज़्यादा, ऐसा कुछ डिफाइन नहीं किया गया। सिर्फ एक राशि बता दी गई कि इसमें हजार रुपये जो महर की राशि निर्धारित की जाती है और इसमें थोड़ी तात्कालिक होगी और थोड़ी आस्थगित होगी। तो ऐसी जहां पर ऐसा फिक्स डिफाइन नहीं किया गया कि कितनी तात्कालिक और कितनी आ, आ, जो है अस्थगित महर होगी, तो ऐसी स्थिति में क्या होगा कि मद्रास हाईकोर्ट ने जब ऐसी स्थिति उत्पन्न हुई, एक केस हुआ, तो मद्रास हाईकोर्ट ने यह निर्णय दिया कि जब जहां पर डिफाइन नहीं किया गया होगा कि कितनी राशि तात्कालिक है कितनी राशि अस्थगित है, तो ऐसी स्थिति में पूरी राशि जो मान लीजिए हजार रुपए निर्धारित की गई थी तो पूरी राशि को अस्थगित से हटा करके तात्कालिक महर मान लिया जाएगा और पूरी राशि पत्नी की मांग पर पति को देनी होगी। जहां पर डिफाइन नहीं किया गया कि इतनी इसमें और इतनी इसमें होगी, अब पूरे डिफाइन कर रखा है कि पूरी तात्कालिक होगी तो पत्नी की मांग पर पूरा देना ही है, पूरा आस्थगित कर दिया कि हजार ही रुपए आस्थगित है तो विवाह विच्छेद के समय दिया जाएगा, या फिर मृत्यु के समय दिया जाएगा, या फिर पति की इच्छा पर वो हजार रुपए दे दिए जाएंगे। परंतु जहां एक आ गया कि आधा आधा होगा तो 500 500 डिफाइन कर दिए तो तो फिक्स होगा कि 500 तात्कालिक में होंगे और 500 आस्थगित में दिए जाएंगे। परंतु जहां पर डिफाइन नहीं किया गया कि इतनी इसमें और इतनी इसमें, तो ऐसी स्थिति में क्या होगा कि सारी जो संपूर्ण राशि है उसे तात्कालिक महर मान लिया जाएगा और पत्नी की मांग पर उसे देना होगा। तो ये दोनों चीजें आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी I hope. सिर्फ आपको नाम याद रखना है, तात्कालिक मतलब कि तुरंत देना है पत्नी की मांग पर, और आस्थगित मतलब कि तुरंत पत्नी की मांग पर नहीं देना है, पति की इच्छा पर है, पति जब चाहे जब दे सकता है, या फिर मृत्यु या विवाह विच्छेद पर दिया जाएगा। तो ये दोनों चीजें तो हो गई कंप्लीट। अब इन दोनों पॉइंट को देख लेते हैं हम। ये दोनों पॉइंट है महर मुसलमा यानी कि निश्चित महर, और दूसरा है महर मिस्ल यानी कि उचित महर। अब महर मुसलमा या निश्चित महर क्या होता है? निश्चित महर ऐसा होता है जो पति द्वारा सुनिश्चित किया जाए। इनमें जो ये दोनों थे इनमें सिर्फ पति द्वारा सुनिश्चित नहीं किया जाता था, दूसरी चीजों को वगैरह के हिसाब से भी निश्चित किया जाता था। परंतु ये जो महर मुसलमान, इसमें सिर्फ पति जो है महर की राशि का, क्योंकि ये दोनों तो बता रहे कि कब दिया जाएगा और ये दोनों बता रहे कि कितना दिया जाएगा, उसका निर्धारण कैसे होगा। तो महर मुसलमान कहता है, ये जो महर का प्रकार है ये कहता है कि पति द्वारा सुनिश्चित किया जाएगा कि महर की राशि कितनी देनी है, और पति जो है वो अपनी हैसियत से बढ़ करके भी, मान लीजिए पति के पास एक हजार रुपए, तो वो मान लीजिए दो हजार रुपए के लिए भी कह सकता है कि मैं दो हजार रुपए महर में दूंगा। उसके पास नहीं है, उसकी हैसियत नहीं है, उसके पास संसाधन नहीं है, तो अपनी हैसियत और संसाधनों से परे जाकर के भी महर की राशि का निर्धारण कर सकता है। कौन? पति कर सकता है। और इस महर मुसलमान यानी कि इस महर के इस प्रकार में केवल पति ही महर की राशि का निर्धारण करता है, वो अपनी हैसियत से आगे जाकर के भी जो है महर की राशि का निर्धारण कर सकता है। लेकिन एक डाउन लिमिट तो होनी चाहिए कि कम से कम इतना तो देनी है। तो Muslim law जो क्या है, ज़्यादातर अरेबियन कंट्रीज में मुसलमान ज़्यादा है, तो वहाँ से थोड़ी सी इंस्पायर रहती है हमेशा Muslim law. तो इसमें भी क्या कहा गया कि दस दिरम, दस दिरम, एक केस है मोहम्मद शाह बानू वर्सेस मुस उमातुर, मोहम्मद शाह बानू वर्सेस मुस उमातुर। इस केस में कहा गया कि जो मिनिमम लिमिट है वो दस, दस दिराम, जैसे भारत में रुपए चलते हैं, अमेरिका में डॉलर चलते हैं, उसी तरह से जो यूएई कंट्रीज है उनमें दिराम चलते हैं। तो दस दिराम मिनिमम होने ही चाहिए। किसके लिए? महर की राशि के लिए कम से कम दस दिराम तो निश्चित किए गए होने चाहिए। दस दिराम से कम की राशि जो है पति निश्चित नहीं कर सकता। इसमें यह है कि भाई पति निश्चित करेगा कि कितनी भी राशि हो सकती है। अब पति ऊपर लिमिट तक तो कितना भी जा सकता है, जितना उसके पास नहीं है उससे ज्यादा भी जा सकता है। यहां तक कि यह भी कहा गया है कि पति अपनी सारी संपत्ति को पत्नी को महर के रूप में भी दे सकता है।
और वो इतनी भी दे सकता है कि उसके बच्चों के लिए, उसके दूसरे परिवार के लिए कुछ भी ना बचे तो भी वो सारी राशि दे सकता है। परंतु मिनिमम लिमिट सेट की गई है कि 10 दिराम तो मिनिमम होने चाहिए। 10 दिराम, दिराम जो है यूएई की करेंसी है, तो 10 दिराम मिनिमम होने चाहिए। 10 दिराम से कम राशि को महर के लिए निश्चित नहीं किया जा सकता। अब बात करें महर मिस्ल के बारे में। महर मिस्ल क्या कहता है, इसे उचित महर भी कहते हैं। तो महर मिस्ल कहता है कि महर की राशि निर्धारण नहीं होने की स्थिति में, अब पहले भी मैं पढ़ा चुका हूं मुस्लिम विवाह के अंतर्गत या उसके प्रकारों के अंतर्गत भी कि भाई महर जब निर्धारित होगी तो ही एक वैध विवाह माना जाएगा मुस्लिम में। परंतु मान लीजिए महर का निर्धारण नहीं किया गया तो ऐसी स्थिति में क्या होता है कि ये मान लिया जाता है कि महर तो निर्धारित है, अब कितनी राशि देनी है वो बाद में डिसाइड कर लिया जाएगा, परंतु ये तो मान लिया जाता है कि महर तो ही है, बिना महर के मुस्लिम विवाह संभव नहीं है। तो ऐसी स्थिति में जहां महर निर्धारित नहीं किया गया होता है, जहां उसकी राशि निर्धारित नहीं की गई होती है, तो ऐसी स्थिति में क्या किया जाता है, उसकी राशि का निर्धारण कैसे किया जाता है, तो उसके लिए कुछ पॉइंट्स को देखा जाता है कि पति की आर्थिक स्थिति कैसी है, पत्नी की स्थिति कैसी है, पति और पत्नी दोनों की स्थिति देखी जाती है। उसके बाद उस पति के उस पति के परिवार में जो दूसरी स्त्रियां हैं उन स्त्रियों को कितनी महर की राशि मिली, और पति की मानसिक स्थिति कैसी है और वो कितनी राशि देने के योग्य है, कितनी राशि उससे दिलवाई जा सकती है, और पत्नी के जो पति के ही परिवार में जो दूसरी स्त्रियां हैं उन्हें कितनी कितनी राशि महर में मिली है, तो उनका एक एवरेज निकाल करके उस हिसाब से निर्धारित किया जाता है कि भाई इतनी राशि पति को पत्नी को महर के रूप में देनी होगी। तो यहाँ ये कब होता है, जब महर की राशि डिसाइड नहीं की गई होती है और पत्नी महर की मांग कर लेती है, तो ऐसी स्थिति में महर की राशि की जो डिसाइड की जाती है वो इस हिसाब से की जाती है। अब इसमें क्या है कि इसमें एक जैसे मुस्लिम कुरान है, उस कुरान में ये कहा गया है कि भाई कुबेर का जो पर्वत है उतनी धनराशि भी महर में अगर दी जाए तो भी महर के लिए कम है। कुबेर पर्वत जो होता है, कुबेर पर्वत जितनी धनराशि भी अगर इसमें दे दी जाए महर के लिए तो वो भी कम है, यानी कि अपर लिमिट कोई नहीं है। यहाँ पर भी हमने पढ़ा था कि अपर लिमिट कोई नहीं है, मिनिमम यह है कि 10 दिरहम होने चाहिए। लेकिन जहां पति की स्थिति बहुत ही खराब हो और वो इतना 10 दिरहम के लिए भी योग्य नहीं हो, तो ऐसी स्थिति में यह भी कहा गया कि एक मुट्ठी खजूर और एक जोड़ी जूते को भी महर के रूप में एक्सेप्ट किया जा सकता है। या ऐसा भी कहा गया पैगंबरों द्वारा, मुस्लिम पैगंबरों द्वारा, कि अगर पत्नी को कुरान पढ़ा दी जाए या कुरान का ज्ञान दे दिया जाए तो वो भी महर के लिए पर्याप्त है। जहां पति की स्थिति बहुत ही खराब हो, बहुत दयनीय स्थिति हो, वहां पर पत्नी को कुरान का ज्ञान दे दिया जाए या एक मुट्ठी खजूर और एक जोड़ी जूते दे दिए जाए, वो भी महर के लिए पर्याप्त माने गए। लेकिन वैसे 10 दिरहम अब जो है डाउन लिमिट सेट की गई है, परंतु अगर ऐसा भी नहीं हो पा रहा है तो उसका भी कोई फिक्स नहीं है कि भाई उससे भी कम दी जा सकती है।
तो महर क्या होता है, हमने पढ़ लिया कि भाई पति द्वारा पत्नी को जो धनराशि दी जाती है वो महर कहलाती है। इसके चार प्रकार हैं, मुअज्जल यानी कि तात्कालिक महर, मुवज्जल यानी कि आस्थगित महर, महर मुसलमा यानी कि निश्चित महर और महर मिसल यानी कि उचित महर। अब मुअज्जल और मुवज्जल इन दोनों में क्या बताया गया कि महर की राशि कब दी जाएगी, और महर मुसलमा और महर मिसल में बताया गया कि कितनी राशि होगी, उसका निर्धारण कैसे होगा। मुअज्जल या मुअज्जल तात्कालिक महर बताता है कि भाई पत्नी की मांग पर तुरंत देना होगा। मुअज्जल बताता है कि पत्नी नहीं मांग सकती, पति अपनी इच्छा से कभी भी दे सकता है, और पति नहीं देता है तो मृत्यु पर या विवाह विच्छेद पर तो देना ही होगा। महर मुसलमान कहता है कि भाई पति निर्धारित करेगा, मिनिमम दस दिरहम होने चाहिए और पति द्वारा निर्धारित की जाएगी। महर मिसल कहता है कि मान लीजिए निर्धारित नहीं किया गया है कि कौन सा महर होगा या कैसा होगा, कितना अमाउंट दिया जाएगा, तो ऐसी स्थिति में उसके परिवार में दूसरी स्त्रियों स्त्रियों को कितनी महर मिली है, उसकी स्थिति कैसी है, उसकी पत्नी की स्थिति कैसी है, ये सारी चीज़ों को देख करके एक महर की राशि निर्धारित की जाएगी। और महर की राशि कितनी भी हो सकती है, अपर लिमिट कोई सेट नहीं है, डाउन लिमिट ये है कि कम से कम दस दिरहम होने चाहिए, लेकिन अगर दयनीय स्थिति है तो ऐसी स्थिति में केवल कुरान पढ़ा दिया जाए तो वो भी महर के लिए काफ़ी माना गया, या फिर एक मुट्ठी खजूर और एक जोड़ी जूते दे दिए जाए तो वो भी महर के लिए काफ़ी माना गया। I hope आपको ये महर वाला टॉपिक अच्छे से समझ में आ गया होगा। इसमें इन चारों नाम को याद रखना ही सबसे बेसिक टास्क है कि भाई इन चारों नाम को आप याद रख लीजिए, बाकी अंदर का मैटर आपको आसानी से याद हो जाएगा। इतना कोई टफ टॉपिक भी नहीं है। तो I hope आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। नेक्स्ट किस टॉपिक पर आप अपना वीडियो चाहते हैं वो मुझे कमेंट करके बताइए। Thank you so much.